तुला रासी वालों का आज का दिन यनी की बारह जन बड़ी 2021 का दिन कैसा बीतेगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ बारह जन बड़ी 2021 के पंचांग के बारे में आज तिथी है चतुर दसी नक्छत्र है मूल पक्छ है क्रिस्न पक्छ दिन है मंगल वार आज के दिन सुर्य उदे का समय है सात बज की पंदरह मिनट में सुर्य अस्त का समय है पंच बज के तैंटालीस मिनट में आज का दिन काल है दस घंटे अठाइस मिनट तेरह सेकेंड का महिना है पौस आज के दिन शुभ समय सुरू होता है बारह बज के आठ मिनट पी अम से बारह बज के पचास मिनट पी अम तक असुभ काल सुरू होता है नौ बज के बीस मिनट एम से दस बज के दो मिनट एम तक राहुकाल सुरू होता है तीन बज़ के छे मिनट पीम से चार बज़ के पचीस मिनट पीम तक दिसासूल है उत्तर दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले शमय का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन आगे बठने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चेनल को सबस्क्राइब कर दें इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेब कमेंट कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें मित्रों सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके घर पडिबार के बारे में दोस्तों घर पडिबार के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानने से बहुत जयादा नीचे है दोस्तों आज के दिन संभाबना है कि आपके घर पडिबार में किसी विक्ती का स्वास्त खराब होगा जिस कारण से आपके घर का माहौल आपके घर का वाता बरन बहुत जयादा खराब होगा आपके घर पडिबार के लोग उस विक्ती के कारण बहुत जयादा पड़िशान होंगे लेकिन अपने घर के माहौल को आपको अच्छा बनाना होगा लेकिन अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से भी आपका शमय आपका साथ नहीं देगा आज के दिन संभाबना है कि कोई भी बाहरी बिक्ती आपके प्रेम संबंध को कमजोर करने का प्रयास कर सकता है इसलिए आज के दिन अपने प्रेम संबंध से आपको किसी भी बाहरी इंसान को दूर रखना होगा क्योंकि यह आपके आने वाले समय के लिए बहुत ज्यादा आबश्यक और जरूरी है दोस्तों आप में से जो भी जातक, जो भी दर्सक बेपाड़ी हैं, कारोबाड़ी हैं, खुद का काम करते हैं तो आज के दिन अपने बेपार के छित्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज्यादा मिलेगा आज से पहले अगर आपके बेपार में कहीं कोई पड़ेशानी कहीं कोई समस्या था तो आज के दिन उस पड़ेशानी को उस समस्या को आपको खत्म करना होगा क्योंकि यह आपके कामकाजे आपके बेपार आपके बेबसाई के लिए बहुत जियादा महत्पुर्न और आबस्यक है तो यही था आपके आने वाले शमय कारा सी फल तो इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस टोटके को आज माने के बाद आपका शमय बिहतर और शांद होगा दोस्तों टोटका बहुत ही जियादा शामाने है आज अपने समय को बिहतर बनाने के लिए आपको अशनान ध्यान करने के बाद भगबान सुर्ज को अर्ग देना चाहिए अगर आप ऐसा करते हैं इस टोटके को अगर आप आज माते हैं तो आपका आने वाला समय गर दें इस वीडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें इस वीडियो को आप हर जगह सेर कर दें धन्यवाद जैसी आराम राधे राधे